दोस्तो हम सबको पता है कि non-stick का जो कुक वेर है वह हमारी सहरत के लिए अच्छा नहीं है और जो cast iron का कुक वेर है वो इस्तमाल करना मुश्किल है तो हमारे लिए दूसरी सबसे अच्छी चीज कुकिंग के लिए होगी स्टील का कुक वेर दोस्तों आज मैं एक बहुत ही बढ़िया फ्राइपैन का रिव्यू करूंगा जिसका नाम है बर्चनर आर्जेंट स्टेनलेस स्टील राइपलाई फ्राइपैन चलिए आईए शुरू करते हैं आज बर्चनर चन्ट स्टेनड्लेस टील का जो फ्राइपैन बहुत ही बढ़िया इसकी इसकी बिल्ट भी अच्छी है यह ड्राइप लाइक च्रौस्टाक्शं है दोस्तों जिसमें मेंग्नेटिक टील का उपयोग方 किया गया बाहर फिर एल्म чтоб अर्फिर 18 वाइदस का स्टेन स्क्र symptom किया गया है जो 18% क्रोमियйum है और 10% निकल का इस्तेमाल हुआ है यह स्टेनले स्टील यूज हुए है यह कैमिकल फ्री है और है रहा है फूडगनुछ अ से iek's अ दृट है और बिल्कुल मजबूत है यह साब्गन नहीं हो 2019 है इस एस टीन साइब कर जो मैं इस्तमाल कर रहा हूं वो है 24 cm, ये 5 साल की वारेंटी के साथ आता है, दिश वाशर में यूज करना बिल्कुल सेफ है और इसको क्लीन करना भी बहुत आसान है, ये इंडक्शन कुकिंग के लिए बिल्कुल तयार है, आप अराम से इंडक्शन कुकर पर खाना बना सकें की हीटिंग बिल्कुल इवन है, हर तरफ से होती है, और आपकी कुकिंग के लिए तो ये बिल्कुल परियापत है, इस 24 cm बरजनर आरजेंट ट्राइपलाइ स्टेनलेस स्टील फ्राइपन की कीमत 2400 रुपे है आज की डेट में, चलिए दोस्तों कुछ बना के देखते हैं, यहां पर हम कुछ अंडो से ओमलेट बनाएंगे और देखेंगे कि ये ओमलेट बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे दोस्तों फ्राइपन पे, आराम से हम इस ओमलेट को पलट कर और फिर आराम से हम इसको निकाल लेंगे, यह देखेंगे दोस्तों हमारा ओमलेट कितब बढ़ शेफ विकास खन्ना है यह जो फ्राइपन है आपके किचन के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा उप्योगी रहेगा और सदा के लिए चलेगा एक कमी जो मुझे लगी कि इस फ्राइपन के साथ कोई लेड नहीं आता और ना ही कोई हमें कोई कि हम इसको एक लिट के साथ खरीद सके हम इस फ्राइपन को पिछले चे महीनों से इस्तमाल कर रहे हैं और पूरी तरह से संतुष्ट है अगर आप इस फ्राइपन को खरीदना चाहते हैं तो मैं एक बाय लिंक छोड़ दूँगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन और पेंट कमे स्टमाली